दो दिन बाद ही हम धरती आबा बिरसा मुंडा की 150वीं जन्म जयंती का उत्सव मनाने जा रहे हैं। और ये उत्सव हम मनाने जा रहे नहीं, हिंदुस्तान के हर कोने में धरती आबा की जन्म जयंती मनाई जाएगी। और उसके पहले लोकतंत्र के एक उत्सव में आपने भी पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। हर तरफ एक ही गूंज है, रोटी, बेटी और माटी की पुकार। रोटी, बेटी, माटी की पुकार झारखंड में भाजपा एनडीए की सरकार। रोटी, बेटी, माटी की पुकार। रोटी, बेटी, माटी की पुकार। साथियों, आज झारखंड में पहले चरण का मतदान हो रहा है। रोटी, बेटी और माटी को बचाने का संकल्प आज हर बूथ पर दिख रहा है। भाजपा ने नारी शक्ति और नौजवानों के भविष्य के लिए जो गारंटियां दी है, उनके प्रति भारी समर्थन दिख रहा है। हमारा ये संथाल, हमारा ये संथाल का क्षेत्र भी इस बार नया इतिहास रचने के लिए तैयार है। संथाल में इस बार जेएमएम कांग्रेस का सुपड़ा साफ होना तय है।
यहां एक बेटी बढ़िया सा चित्र बना के लाई है। बेटी, आपने चित्र के पीछे अपना नाम पता लिखा है? अपना नाम पता लिखा है? अपना नाम पता पीछे लिखा है? अच्छा, वो बोल नहीं पाती है। अच्छा, अपना नाम पता लिख करके वो चित्र मुझे दीजिए, मैं आपको चिट्ठी लिखूंगा बेटे। देखिए, परमात्मा ने उसको कुछ कमी दी, लेकिन उसका जो प्यार है, स्नेह है, इस बेटी को मेरे बहुत बहुत आशीर्वाद है। बोले भारत माता की, भारत माता की। साथियों, मैं बीते दिनों झारखंड में जहां भी गया, हर जगह विदेशियों की घुसपैठ को लेकर सबसे बड़ी चिंता रही है। झारखंडी गौरव, झारखंड की पहचान, ये आप सबकी ताकत रही है। और गर्व से कहते हैं ना कि मैं झारखंडी हूं। और कल्पना करिए, अगर ये पहचान ही खत्म हो गई तो क्या होगा? आंकड़े बताते हैं कि संथाल क्षेत्र में आदिवासियों की संख्या करीब करीब आधी रह गई है। अगर ऐसे ही आदिवासी घटते रहे तो क्या होगा? आपके जल, जंगल, जमीन, हर चीज पर दूसरों का कब्जा हो जाएगा। हमें इस स्थिति से मेरे आदिवासी परिवारों को भी बचाना है, झारखंड को भी बचाना है, हर झारखंडी को बचाना है। साथियों, आज झारखंड की पहचान बदलने की बहुत बड़ी साजिश हो रही है।
जेएमएम कांग्रेस में बाहर से आए घुसपैठियों को यहां का परमानेंट निवासी बनाने के लिए हर गलत काम किए गए। इन घुसपैठियों को उनके लिए रातों रात पक्के कागज बनाए गए। आदिवासी बेटियों को शादी के नाम पर ठगा गया और जमीन हथिया ली गई। इन घुसपैठियों ने आपसे आपका रोजगार छीन लिया, आपकी रोटी भी छीन ली। और इस पर यहां की सरकार का दोहरा रवैया देखिए। जेएमएम सरकार ने कोर्ट में कह दिया कि झारखंड में कोई घुसपैठ हुई नहीं है। मैं सोशल मीडिया पर एक बुजुर्ग का वीडियो देख रहा था, उनकी आंखों में आंसू थमने का नाम ले रह रहे थे, वो फूट फूट करके रो रहे थे। यहां स्थानीय निवासियों को पानी तक मिलना मुश्किल हो गया है। इसलिए इस चुनाव में रोटी, बेटी और माटी की सुरक्षा सबसे बड़ा महत्व का मुद्दा है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, भाजपा एनडीए सरकार संथाल की, झारखंड की रोटी, बेटी और माटी की सुरक्षा से कोई खिलवाड़ नहीं होने देगी। साथियों, हम बाबा बैद्यनाथ के भक्त हैं। हम सिद्धो कानू, चांद भैरव और फूलो जानो की ही तो बेटे बेटी है। हम कर्मा पूजा करने वाले लोग हैं, जो बहन और भाई के मजबूत रिश्ते का प्रमाण है।
मुझे याद है जब सितंबर में मैं झारखंड आया था तो उस दिन कर्मा पूजा का माहौल था। यहां की मेरी एक आदिवासी बहन ने एयरपोर्ट पर उतरते ही मुझे कान के पास जावा पहनाया था। मैं पूरे दिन उस जावा को कान पर लगाए शान से घूमता रहा और दिल्ली पहुंचा तब भी मेरे कान पर से जावा उतरा नहीं था। साथियों, हमारे संस्कार, हमारी संस्कृति में माता, बहनों, बेटियों का स्थान बहुत ऊंचा है। लेकिन यहां क्या हो रहा है? यहां हमारी एक बेटी, हमारी बहन को कांग्रेस के नेता गाली देते हैं, बद्दी बद्दी गालियां देते हैं। बहन सीता सोरेन के लिए इन्होंने क्या-क्या नहीं कहा। आखिर इन लोगों में इतनी हिम्मत आई कहां से? ये हिम्मत इसलिए आई क्योंकि इनको पता है कि महिलाओं को गाली देकर भी उनका कुछ नहीं होगा, सरकार उनकी रक्षा करने के लिए बैठी है। वो जानते हैं कि जेएमएम को आदिवासी बेटी के मान सम्मान की कोई चिंता नहीं है और इसलिए कांग्रेस और उसके नेता आदिवासी बेटियों का अपमान करते फिरते हैं। और ऐसा नहीं है कि उनकी ये हरकत सिर्फ झारखंड में होती है। आप जानते हैं, भाजपा ने एक आदिवासी बेटी को राष्ट्रपति बनाने का फैसला किया। हमने द्रौपदी मुर्मू जी को उम्मीदवार बनाया, लेकिन जेएमएम की साथी इसी कांग्रेस ने द्रौपदी मुर्मू जी को हराने के लिए पूरी शक्ति झोंक दी है।
आज भी कांग्रेस के नेता कदम कदम पर आदिवासी बेटी भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी का अपमान करते हैं और ये देखकर भी जेएमएम के लोग चुप रहते हैं। साथियों, कांग्रेस के इरादे बहुत खतरनाक हैं। कांग्रेस के शहजादे ने साफ कर दिया है कि वो एससी, एसटी, ओबीसी आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं। इनके पिताजी जब कांग्रेस पार्टी के सर्वे सर्वा थे, आज जो राजकुमार है ना, उनके पिताजी, तब ही उन्होंने आरक्षण हटाने का ऐलान कर दिया था। उन्होंने अखबारों में विज्ञापन छपाए और विज्ञापनों में आरक्षण को गुलामी बताया था, आरक्षण को बंधुआ मजदूरी बताया था। लेकिन एससी, एसटी, ओबीसी की एकजुटता के कारण वे तब चुनाव हार गए, बुरी तरह हार गए और तब से आज तक कांग्रेस को कभी भी केंद्र सरकार में पूर्ण बहुमत नहीं मिला। आज भी जिन राज्यों में एससी, एसटी, ओबीसी ये आबादी ज्यादा है, वहां कांग्रेस का पत्ता साफ हो चुका है। इसलिए कांग्रेस ने एक नई साजिश रची है। कांग्रेस ने आप लोगों की आंखों में धूल झोंकने का एक नया खेल खेला है। ये लोग अब एससी, एसटी, ओबीसी की जो सामूहिक शक्ति बनी है, एसटी कहते ही सारा आदिवासी समाज इकट्ठा हो जाता है, एससी कहते ही सारा दलित समाज इकट्ठा हो जाता है, ओबीसी कहते ही सारा पिछड़ा समाज एक हो जाता है। ये सामूहिक शक्ति जो बनी है ना, ये कांग्रेस वाले इसे तोड़ना चाहते हैं, टुकड़ों टुकड़ों में बांटना चाहते हैं।
यहां मंडल, यादव, रवानी, कोयरी, गटवार, तेली, कुम्हार, बढ़ई, धानुक, नाई, लोहार, सोनार, ऐसी अनेक जातियां हैं जो अभी खुद को ओबीसी के रूप में एकजुट बनाए हुए हैं। कांग्रेस चाहती है कि ये सारी जातियां आपस में लड़े। यहां संथाल, पहाड़िया, कोल, भूमिज, लोहरा, महली, मुंडा, ओराव, ऐसी अनेक जनजातियां हैं जो अभी खुद को आदिवासी के रूप में एकजुट किए हुए हैं। कांग्रेस इन जातियों को भी आपस में लड़ाना चाहती है। यहां मोची, बौरी, मुसहर, भुइया, पासी, रजवार, तूरी दुसाद, धोबी, हरी मेहतार, ऐसी अनेक जातियां रहती हैं जो अभी एससी के रूप में, दलित के रूप में संगठित है। कांग्रेस इस पूरे एससी समाज की जातियों को भी आपस में लड़ाना चाहती है। कांग्रेस चाहती है कि एससी, एसटी, ओबीसी की पहचान खत्म हो जाए। सैकड़ों छोटी मोटी जातियों में समाज टूट जाए, बिखर जाए, आपस में लड़ता रहे। जिस दिन ऐसा होगा तो इनकी सामूहिक ताकत खत्म हो जाएगी और कांग्रेस रातों रात एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण खत्म कर देगी, क्योंकि उनके पिताजी ने डंके की चोट पर ऐलान करके गए हैं। और इसलिए आपको सावधान करने आया, आपको जगाने आया हूं। आपके लिए मैं लड़ने के लिए मैदान में आया हूं।
मेरे भाई बहन, आपको सावधान ज्यादा रहना है, आपको याद रखना है, एक है तो सेफ है, एक है तो, एक है तो, एक है तो, एक है तो, एक है तो अपना अपना परिवार। मोदी के लिए आप ही मेरा परिवार है। साथियों, जेएमएम हो, कांग्रेस हो, आरजेडी हो, इन लोगों को सिर्फ अपने परिवार के भविष्य की चिंता है। ये इसी तिड़कम तिकड़म में लगे रहते हैं कि इनके परिवार का भला कैसे होगा, लेकिन मोदी को आपके परिवार की चिंता है। आप ही मेरा परिवार है। आपके बाल बच्चों का भविष्य अच्छा हो, मुझे इसकी ही चिंता रहती है। क्यों? क्योंकि आप ही मेरा परिवार है। इन्होंने पांच साल तक क्या किया? इन्होंने अपने परिवार को फायदा पहुंचाने के लिए आपका सब कुछ लूटा। जेएमएम कांग्रेस ने आपका जल लूटा।